आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ऐसे तीन योगासन जिनको करने से आपकी लटकती हुई तोन एकदम कम हो जाएगी और आपकी बोड़ी एकदम शेप में आ जाएगी ये तीनों ही योगासन बहुत जादा एजी और हेल्पफुल हैं इनको जैसे आप रेगुलर्ली करो हमारे फर्स्ट योगासन है सेतुबंदी योगासन इस योगासन को करने के लिए आप अपने इस वाले पार्ट को बिल्कुल स्लोवली और बहुत जादा स्मूदली ऊपर की तरफ ठाएंगे और आपसे जितना हो सकता है इसे आप स्ट्रेच करने की कोशिश करेंगे इसे कर तो आप देखेंगे कि जो आपकी कोर मिसल्स हैं जो आपका बैली एरिया है जो आपका पेट है और जो आपकी बैक है वह बहुत जादा स्ट्रेच हो रही है और उस पे तनाव आ रहा है इस पोजिशन में कम से कम आप 20 से 30 से किंड रहिए और उसके बाद आप धीरे धीरे अपनी पूरी बोड़ी को नीचे ले के आएं ये योगासन करते से मैं आपको ध्यान रखना है कि जब आप पनी बोड़ी को उपर लेके जाते हैं या जब आपनी बोड़ी को नीचे लेके आते हैं तो आप उसमें कोई भी जल्दबाजी करें आपकी बोड़ी एक गिम स्मूदली और बहुत जादा स्लोली उपर जाए या नीचे आए जिटका लगने से आपको इसमें कमरदर्ध हो सकता है अब हमाते हैं अपने नेक्स्ट आसन पे जो है हलासन इसके लिए आपको पहले सीधा लेट जाना है उसके बाद आप अपन अपने सिर के पीछे लेकर जाने की कोशिश कीजिए तो अब हम करते हैं अपना तीसरा योगासन जो है मंडुकासन इसके लिए आप अपने पेरों पर बयच रहिए अपको बहुत जादा आराम से और प्रोक्रिबल हुं पैठ जानेिए आपको पैरों प bogत जाने इसके बाद अपने जोनों हाथों से अपने पेन को अंदर की तरफ तवाईए और बिलकुल आग आई अपने गर्दख को आपको आपका जैस्ट एरिया या जो आपका स्टमक एरिया है और अपने पैरों के पीच कोई भी रैप में ही छोड़े है तो यहां पर हमारी वीडियो खतम होती है यह वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बोक्स में ज़रूर बताईए और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई